sandwich खाना तो हर किसी को पसंद आता है और जब स्ट्रीट स्टाइल sandwich हो तो खाने का मजा दुगना हो जाता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ street style sevpuri sandwich, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में इसका कोई भी जवाब नहीं। नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है तीन मीडियम साइज का ब्रेड। मैं यहाँ पे इसे बिल्कुल बाजार जैसा बना रही हूँ तो इसलिए मैंने यहाँ पे तीन ब्रेड लिया है। अगर आप चाहें तो दो ब्रेड से भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम तीनों ब्रेड को लगा लेंगे। ब्रेड के ऊपर हम लगाएंगे अच्छी तरीके से अमूल बटर। यहाँ पे आप इस sandwich में बटर लगाने के लिए बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। अच्छी तरीके से तीनों ब्रेड में बटर लगाएं। बटर लगाने के बाद अब हम इसके ऊपर लगाएंगे हरी चटनी। ये बिल्कुल बाजार जैसी चटनी है जैसे कि आप ठेले पर खाते हैं। आप इसका वीडियो मेरे चैनल पर देख सकते हैं जिसे मैंने पहले से ही अपलोड किया हुआ है। मैंने यहाँ पे दो ब्रेड में अच्छी तरीके से चटनी लगा लिया है। ये sevpuri sandwich है तो इसके ऊपर हम लगाएंगे सेव की पूरी। एक ब्रेड पे मैंने यहाँ पे छह पूरियों को सेट कर दिया है और मैंने यहाँ पे लिया है दो उबले हुए आलू जिसे मैंने अच्छी तरीके से मैश कर लिया है। इसमें chaat मसाला को मिक्स कर लिया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें chaat मसाला मिक्स कर सकते हैं। अब हम इस मिक्स को थोड़ा-थोड़ा पूरी के ऊपर रखेंगे। आप यहाँ पे उबले हुए आलू को बारीक-बारीक काट कर भी इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसके ऊपर डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। इसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। शिमला मिर्च डालने के बाद अब हम इसके ऊपर डालेंगे हरी चटनी। हरी चटनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे बिल्कुल मार्केट जैसा बनाने के लिए हम इसके ऊपर डालेंगे इमली और खजूर की चटनी। आप इमली और खजूर की चटनी का भी वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं जिसे मैंने पहले से ही अपलोड किया हुआ है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे हल्का सा जीरा और काला नमक। तो यहाँ पे सेव पूरी की लेयर बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम बनाएंगे इसकी दूसरी लेयर, जैसा कि आप बिल्कुल मार्केट में ठेले के ऊपर sandwich खाते हैं। दूसरे ब्रेड के ऊपर अब हम लगाएंगे स्लाइस किया हुआ टमाटर। टमाटर के ऊपर अब हम लगाएंगे स्लाइस की हुई काकड़ी। तो इस तरीके से सारे टमाटर को हम काकड़ी से अच्छी तरीके से ढक देंगे। काकड़ी के ऊपर अब हम डालेंगे बारीक कटा हुआ पनीर। अगर आपके पास पनीर नहीं है तो आप यहाँ पे बारीक कटे हुए आलू का भी यूज़ कर सकते हैं। पनीर के ऊपर अब हम डालेंगे काला नमक और भुना हुआ जीरा। हल्का सा तीखापन लाने के लिए हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। आप इसमें बारीक पीसी हुई काली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल बाजार जैसा है तो चीज़ भर भर के डालना तो बनता है, क्योंकि चीज़ डालने से इसका जो टेस्ट है बिल्कुल बाजार जैसा बहुत ही अमेजिंग आता है। तो ये लेयर बिल्कुल रेडी हो चुकी है, तो इसे हम साइड में कर देंगे। तो दूसरी लेयर के ऊपर अब हम डालेंगे बारीक सेव, जैसे कि बाजार की सेव पूरी में डालते हैं। तो यहाँ पे हमारी sandwich की दोनों लेयर रेडी हो चुकी हैं। अब हम तीसरी लेयर के ऊपर लगाएंगे हरी चटनी और साथ ही में हम इसके ऊपर लगाएंगे इमली और खजूर की खट्टी मीठी चटनी। अब हम इस ब्रेड के पीस को उठाकर दूसरे ब्रेड को कवर कर देंगे।
और इस लेयर को भी उठाकर हम इस sevpuri के लेयर के ऊपर रख देंगे और इसे भी अच्छी तरीके से चारों तरफ़ से सेट कर लेंगे और इसे हल्का सा ऊपर से प्रेस कर देंगे ताकि जो भी हमने इसमें चीज़ें डाली है वो अच्छी तरीके से सेट हो जाए। इस sandwich को आप तवे या पैन में भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पैन लिया है और इस पैन में हम लगाएँगे हल्का सा बटर इसे अच्छी तरीके से फैला देंगे ताकि जो हमारा sandwich है वो देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर और क्रिस्पी बने। अब हम इसके ऊपर रखेंगे हमारा sandwich और sandwich को रखने के बाद हम इसे हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे। अब हम इसके ऊपर लगाएँगे एक ढक्कन। तो लीड लगाने के बाद इसे हम ऊपर से भी हल्का सा प्रेस कर देंगे। गैस का फ्लेम हम यहाँ पे मीडियम रखेंगे ताकि जो हमारा पनीर है वो अच्छी तरीके से पके और बिल्कुल बाज़ार जैसा बनकर तैयार हो। जब ये एक साइड अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो जाएगा तब हम इसे पलटेंगे। तो यहाँ पे sandwich को मुझे पैन में रखे पाँच मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं कि हमारी sandwich भी एक साइड से सिक चुकी है। अब हम sandwich के दूसरे साइड भी अच्छी तरीके से बटर लगा लेंगे ताकि जब हम sandwich को इस साइड सेके तो इसमें अच्छा सा कलर और क्रिस्पी बनाए और इसे हल्के हाथों से इस तरीके से पलट देंगे और लीड लगाकर इसे अच्छी तरीके से दूसरी साइड भी सेक लेंगे। तो इसे ढके हुए मुझे पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि जो हमारा sandwich है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से सिक चुका है और आपको देखने से ही लग रहा होगा कि जो चीज़ है वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। जिसके बाद sandwich ग्रिल नहीं रहती, वो इस तरीके से तवे पे भी बाजार जैसा sandwich बना सकता है। तो यहाँ पे जो हमारी sevpuri sandwich है वो बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसे अब हम पैन से बाहर निकाल लेंगे। इसे काटने के लिए मैंने यहाँ पे sandwich वाली चाकू का यूज़ किया है, क्योंकि ये इससे बड़ी आसानी से कट जाता है। दूसरे चाकू से आप इसे काटेंगे तो इसे काटने में थोड़ी सी परेशानी होती है, क्योंकि इसमें भरी हुई सारी स्टफिंग फैलने लगती है। तो यहाँ पे मैं आपको इसे काट कर दिखा देती हूँ कि जो हमारा sandwich है वो अंदर से कितनी अच्छी तरीके से कुक हुआ है। sandwich हमारा कट कर रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे ऊपर से थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। इसके लिए मैं इसके ऊपर डालूँगी बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर, कद्दूकस किया हुआ चीज़, थोड़ी सी हरी चटनी, थोड़ी सी रेड चटनी। बिल्कुल बाजार जैसा लुक और टेस्ट के लिए हम इसके ऊपर डालेंगे बारीक सेव। देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगे तो इसके लिए हम इसके ऊपर डालेंगे अनार के थोड़े से दाने। इसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। तो ये लीजिए बनकर तैयार हो गया हमारा street style sevpuri sandwich. और जब आप इसे घर पर एक बार बनाकर खाएँगे तो आप बाहर का sandwich खाना भूल जाएँगे, क्योंकि ये खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी होता है कि बाजार का भी sandwich इसके आगे फीका लगता है। तो जब भी कभी आपका street food sandwich खाने का मन हो तो आप इसे घर पर बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं और इस sandwich को बनाकर अपने फैमिली के साथ इसे इंजॉय कर सकते हैं।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।